कर्जा है तो थोड़ा सा तो खर्चा कम करना पड़ेगा। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप खर्चों में कटौती कर दें, जिन कामों खर्चों से ज़्यादा मुनाफा ना हो रहा हो, खर्चा कम नहीं करना है, अपना स्टैंडर्ड लो नहीं करना है। कई बार लोग क्या करते हैं, अपना स्टैंडर्ड लो कर लेते हैं ना, फिर क्या होगा, फिर तो मार्केट में अफवाह उड़ जाएगी। और जो मार्केट में अफवाह उड़ गई कि आप बेकार हो चुके हैं, तो आप बेकार नहीं भी हैं तो फिर कोई आप पर दाव नहीं खेलने वाला। परसेप्शन मैटर्स। आपके बारे में लोगों की क्या राय है ये बहुत मैटर करता है। लोगों की राय बनती कैसे है, हमारे ही कुछ एक्शन से हमारे लोगों की राय बन जाती है हमारे बारे में। आप भले कर्जे में, आप बुरी, बुरी हालत में, लेकिन आपने, आपने एक ऐसी कोई इमेज नहीं दिखानी है जिस इमेज से आप नेगेटिव लगे, तो कोई ऐसा खर्चा कम नहीं करना। कई लोग क्या करते हैं, गाड़ी का इस्तेमाल बंद कर दिया, मेट्रो से चले जाएँगे ना। अब भाई आप अभी तक तो यूज कर रहे थे दस लाख की बीस लाख की गाड़ी है, और अब आप मेट्रो से उतर रहे हैं नीचे और नीचे सड़क पार कर रहे हैं, किसी ने देख लिया आपको, वो ये नहीं मानेगा आप मेट्रो से उतर रहे होंगे, आप बस से आए होंगे। बुरी हालत हो रही है भाई भाई सबकी, है सिचुएशन अच्छी नहीं है, हैं? अब आप सफाई दे दो उसको। ये छोटे मोटे खर्चे नहीं, कोई ऐसी चीज जो कमा कर नहीं दे रही है, वो गाड़ी आपको कमा कर दे रही है, आपकी इमेज मेंटेन कर रखी है उसने। कई लोग क्या करेंगे, घर का खर्चा लो कर देंगे, दिवाली आ रही है तो दिवाली नहीं बांटेंगे। आप कर क्या रहे हैं आप? और ये तो कभी हम बात करेंगे, साइंस विज्ञान है, ये दिवाली वाला जो फेस्टिवल का कॉन्सेप्ट है ये विज्ञान है। दिवाली हो या ईद हो या बाकी फेस्टिवल हो, ये विज्ञान है, इस पे एक साइंस छुपी हुई है, कभी इस पर बात करेंगे हम लोग। मुझसे एक व्यक्ति ने क्वेश्चन पूछा, पता नहीं आप में से कोई था या कोई दूसरा था, सवाल बताया था उन्होंने मेरे से पूछा था कि साहब ये जो अमीर लोग हैं बहुत ज़्यादा दान करते हैं, चीज़ें डोनेट करते हैं, तो वो डोनेशन बहुत ज़्यादा देते हैं क्योंकि वो अमीर हैं या क्योंकि वो डोनेशन देते हैं इसलिए अमीर हैं? नहीं जी, दोनों बातें नहीं है। शुरुआत कहां से होगी? हाँ, क्योंकि वो देते हैं, क्योंकि वो कुदरत के एक नियम को फॉलो करते हैं। वो नियम कहता है जितना तुम दोगे उससे ज्यादा तुम्हें मिलेगा। ये खुशियां बांटना भी उसी कॉन्सेप्ट का एक, कभी बात करेंगे इस पर हम साइंस की, कि विज्ञान है और ये रिलीजन में सभी धर्मों में बताया गया विज्ञान है। हमने धर्म मान लिए, समझे नहीं कि धर्म क्या है, धर्म ग्रंथ पढ़े नहीं है। है वो एक आया था ग्रुप में, तुम में से किसी ने भेजा था, नहीं पॉलिटिकल ग्रुप में था, कि अदालत में गीता पर रखकर हाथ तो रखकर कसम खाई जाती है, लेकिन स्कूलों में गीता पढ़ाई नहीं जाती। बदकिस्मती है ना देखो जी, कि उस भगवत गीता पर आप, भाई ऐसा है ना, आप जाओगे या ना ऊपर वाला ना करे जाना पड़े, बट अगर जाओगे तो सबसे पहले आपसे कहेंगे भाई गीता पर कुरान पर हाथ रख के कसम खाओ।
संविधान पर रख के कसम नहीं खाई जा रही है, लेकिन उस गीता को पढ़ाया नहीं जा रहा, उस कुरान को पढ़ाया नहीं जा रहा। तो अगर हम धर्म ग्रंथों पे भी देख लें तो वहाँ भी कई कई सॉल्यूशन मिलते हैं, लेकिन कुछ लोग क्या कर रहे हैं, कुछ लोग अपने जानबूझकर स्टैंडर्ड लो कर रहे हैं, ऐसे खर्चे कम करते हैं जो कम नहीं करने चाहिए। तो मैं कह रहा हूँ जो आपको कमा कर नहीं दे रहे या जो ज्यादा मुनाफा नहीं दे रहा हो उसे कम कर सकते हैं। अब ये देखो कि आपका कौन सा ऐसा खर्चा जो ज्यादा मुनाफा नहीं दे रहा। मुनाफा इन टर्म्स ऑफ पैसा भी होता है, मुनाफा इन टर्म्स ऑफ स्टेटस भी होता है, आपकी जरूरत भी होती है। अगर कोई ऐसी चीज़ है जो आपके पास है और जिसकी आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, जिसके बिना भी आपका काम चल सकता है और आपका स्टैंडर्ड लो नहीं होगा, उस चीज़ को निकाल सकते हो, बंद कर सकते हो उस खर्चे को। लेकिन अगर खर्चा बंद कर दो, कोई भी, छोटा या बड़ा, फॉर एग्जाम्पल चलो गाड़ी ही यूज करना बंद कर दी। मैंने एक एग्जाम्पल दिया था शायद आपको, मेरा अपना एग्जाम्पल है। मेरे घर में हिंदी और इंग्लिश दोनों के अखबार आया करते थे। ये उन दिनों की बात है जब पचास पैसे या एक रुपए का अखबार आता होगा शायद। मैं अपने दफ्तर में जाकर अखबार पढ़ लेता था, मैं कॉलेज में प्रोफेसर था, तो मुझे ज़रूरत नहीं होती थी इंग्लिश के अखबार की। तो मैंने अखबार वाले को बोला, भाई अब इंग्लिश का अखबार मत देना, ज़रूरत नहीं है, पिताजी को हिंदी का अखबार पढ़ना होता है, वो हिंदी का पढ़ लेंगे। मुझे नहीं पता मेरे डैड नोट कर रहे हैं इसको, उन्होंने वो डेट उससे पूछ कर अखबार वाले से नोट कर ली। तीन या चार महीने गुजरे थे, चार महीने बाद मुझसे कहते हैं, भाई वो इंग्लिश का अखबार नहीं डाल रहा अखबार वाला, क्या तुमने मना किया उसको? मैंने हाँ मैंने मना किया। कहते क्यों? मैंने मैं तो वहां पढ़ लेता हूँ, तो ये तो वेस्टेज है। कह रहे बहुत अच्छी बात है बेटे, अब वो जो पैसे बचे वो कहाँ हैं? जो अखबार वाले पैसे बचे वो कहाँ हैं, अंग्रेजी वाले हैं? खर्चा कम कर लिया मैंने, तो खर्चा कम करके दूसरा खर्चा कर लिया तो क्या फायदा भैया? खर्चा कम करने का मतलब अगर खर्चा कम कर लो तो उस पैसे को जो भी बच रहा है उसे एक जगह अलग से इकट्ठा करो और कर्जा उतारने के लिए उसका इस्तेमाल करो। मैंने उस दिन से गांठ बांध ली थी ये बात, और मेरी उम्र लगभग सत्रह अठारह साल रही होगी तब। मैंने तभी ये तय कर लिया था कि भाई या तो कोई चीज खर्चा बंद नहीं करना, और बंद करना है तो उसकी जगह क्या कर रहे हैं, वो पैसा जा कहाँ रहा है। हम में से बहुत सारे लोग हैं रेगुलर, साहब अब मैं ये खर्चा नहीं करता हूं, अब मैंने ये बंद कर दिया, मैंने ये बंद कर दिया। घसीटा जी बैठे हैं, सिगरेट पीनी बंद कर दी, तो उस पैसे का इस्तेमाल क्या किया, उसको अलग इकट्ठा किया। ये नहीं है सिगरेट पीनी बंद कर दी तो पैसे कहीं और खर्च करने शुरू कर दिए, नहीं, वो डब्बी जो सिगरेट की खरीदनी है उसको इकट्ठा कर लिया है जी। कितना हो गया, गिना नहीं अभी। और मैंने कहा था इनको, मैंने वो पैसा जब इकट्ठा करके निकालोगे ना तो किस दिन तुम्हें लगे यार मैं कितनी गाड़ियों में आग लगा चुका पी पी के। हाँ ऐसे तो होगा क्योंकि एक दिन में दस डब्बी, कोई लिमिट भी तो होती है भाई। इन्होंने अपने इंट्रोडक्शन बोला था मैं हफ्ते में आठ दिन शराब पीता था। मैंने कहा यार, कहते सात ही दिन होते हैं, अब आठ <laughs> आठ दिन कैसे? कहते किस दिन दिन में दो बार।
तो पता नहीं इनके तो मैं समझता हूँ शराब की बोतलें बेच बेच के लोगों ने घर बना लिए होंगे अपने, इतनी खाली बोतलें हो गई है। अब इन्हें समझ में आया कि अरे तो वेस्ट हो रहा है, तो वेस्ट हो रहा है तो उसको इकट्ठा करना है। ऐसा नहीं है कि वो पैसा अब खर्चा बंद कर दिया, पैसा कहां जा रहा है मालूम नहीं है, इसका मतलब आपका मनी मैनेजमेंट खराब है। तो अगर आप कोई खर्चा कम करते हैं तो दो चीजें ध्यान रखनी है, खर्चे से आपका स्टैंडर्ड लो ना हो और कोई ऐसा खर्चा ना हो जाए जिससे आपकी छवि खराब हो, और जो खर्चा कम करें उस पैसे को अलग इकट्ठा करें और उसका पर्पस केवल और केवल कर्जे से बाहर निकलना हो। वो पैसा कर्जे से बाहर निकलने के लिए इस्तेमाल करना है। अगर कर्जे से बाहर निकलने के लिए इस्तेमाल नहीं किया गया तो वो आपका कटौती करना, कम करना, खर्चा बंद करना, ये किसी फायदा नहीं है, ये बेमानी है। कर्जा तो वहीं का वहीं रहेगा। तो उस कर्जे से बाहर निकलने के लिए ही उसका इस्तेमाल करें तो ये काम कर सकते हैं, तरीका काम आएगा।